नमस्कार, फिर paisa bolta hai मैं आपका स्वागत है। मैं Anand Srinivasan. आज निफ्टी पहले जब खुली तो नेगेटिव खुली, 110 पॉइंट्स डाउन थी एक समय। उधर से मार्केट ने रिकवर किया और पॉजिटिव टेरिटरी में गया, 170 पॉइंट्स अप तक गई। अभी जब मैं बात करने के लिए तैयार हो रहा था, एक छोटा सा ड्रॉप है, 140 पॉइंट्स प्लस पर ट्रेड हो रही है। जो एफ आई एस निरंतर बेच रहे हैं तो वो बेच रहे हैं थे। सुबह मार्केट खुलने से ही उन्होंने बेचने के लिए आ गए हैं और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स ने खरीदारी शुरू की, तो इसी कारण मार्केट में रिकवरी आई। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ने पहले पाँच दिन नवंबर में लगभग बीस हज़ार करोड़ बेच दिया है। मार्केट इसीलिए खुशी है कि अक्टूबर के पहली पाँच सेशन में उन्होंने चालीस हज़ार करोड़ भेजा, अभी सिर्फ बीस हज़ार करोड़ बेचे हैं। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स पिछले महीने भी खरीदे, अभी भी खरीद रहे हैं। तो जो पाँच दिन हुआ है, पिछले पाँच दिन में चार दिन domestic institutional investors net buyers थे। तो साफ बात है कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स मार्केट को होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे मैंने बोला आपको, गोल्ड की दाम में गिरावट आई है। Gold continues to correct and today it fell by 55 rupees, 7,720 rupees per gram in Madras plus GST for 22 karat gold. तो overall markets are very weak and looks to be very difficult. मैंने एक्सपेक्ट किया था कि टाटा मोटर्स की जो रिजल्ट आई थी वो खराब आई थी, मार्केट उसको नेगेटिवली लेगी, लेकिन डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की परचेस के कारण टाटा मोटर्स में 805 से लेके जब मैं देख रहा था 822 तक उसको लेके गई। लेकिन एशियन पेंट्स में उतना अच्छा न्यूज़ नहीं था क्योंकि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 49% गिर चुकी है। तो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि करेक्शन होगी, तो करेक्शन आ गई 10% की करेक्शन। तो लोग पूछ रहे हैं क्या हम एशियन पेंट्स को कंसिडर कर सकते हो? मेरा आंसर नो है। अभी भी वैल्यूएशंस 50 या 48 के आसपास है, 50 टाइम्स अर्निंग्स और 48 टाइम्स अर्निंग्स। मार्केट को इधर से 50% इसको करेक्ट करना पड़ेगा बिफोर हम इसको कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि फंडामेंटल्स ऑफ बिजनेस ही बदल गई हैं। मार्केट में इनका जो प्राइसिंग पावर है वो चला गया है।
एक दो deep rooted pocket players JSW Steel और कुमार मंगलम बिरला ग्रुप ने इस मार्केट में एंट्री मार दी है और न्यूज़ है कि अदानी भी इसमें एंटर करना चाहते हैं। तो कंपटीशन बहुत स्ट्रांग होगी, डिस्ट्रप्शन होगी और प्राइस करेक्शन हो सकती है। प्राइस करेक्शन पेंट में हो सकती है और मार्जिन कॉन्ट्रैक्ट होने से एशियन पेंट्स प्रेशर में आ सकती है। पेंट बनाना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस है। तो ये तो सारे जो प्लेयर्स हैं जिनके पास ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, उन डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में इसको लोड करना चाहिए, वो ज़रूर लोड करेंगे। तो इसी कारण एशियन पेंट्स प्रेशर में है। मार्केट में टाटा मोटर्स को भी प्रेशर में आना था, नहीं आ पाई। साउथ इंडियन बैंक में आज की करेक्शन हुई, 23.7 में ट्रेड हो रही है। इंडसइंड बैंक में भी करेक्शन है। इन सारी रीज़न का कारण ये है कि पर्सनल लोन में बड़ा क्रैकडाउन आरबीआई ने कर दी है। माइक्रो फाइनेंस सेक्टर भी प्रेशर में है। इसके बदौलत जो क्रैकडाउन के कारण गोल्ड लोन्स की शोर हो रही है, तो गोल्ड लोन सेल्स इक्यावन परसेंट ऊपर है और पर्सनल लोन्स ना मिलने के कारण। केवी कामत ने बताया है कि आरबीआई ने ठीक किया है क्योंकि जो नुकसान हो रही है डेरिवेटिव्स मार्केट में, वो नुकसान को भरपाई करने के लिए लोग पर्सनल लोन्स और क्रेडिट कार्ड को यूज़ कर रहे हैं। सेबी ने एक अनाउंसमेंट की थी छः महीने पहले कि हर बार जब एफ एंड ऑर्डर प्लेस करना चाहें तो आपको एक नोटिफिकेशन आएगा कि nine out of ten players in SEBI lose money while trading in markets. उसको मार्केट ने परवाह नहीं किया, वॉल्यूम बढ़ता गया। फर्स्ट ग्लोबल की देवीना वर्मा का कहना है कि 93% ऑफ ट्रेडर्स लूज मनी। जो पैसा लूज कर रहे हैं वो पाँच लाख के कम की आदम आमदनी है इनकी सालाना, और जिन पैसे को ले रहे हैं वो है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और ब्रोकर की प्राइवेट प्रोप्राइटरी ट्रेड्स। ये पैसा बना रहे हैं और जो बेकारा टायर टू टायर थ्री टाउन में आदमी है, लोग हैं जो कर्ज लेके इसको ट्रेड कर रहे हैं, वो पैसा खो रहे हैं। यही न्यूज़ है। स्विगी का आईपीओ कल या परसों लिस्ट होगा, लेकिन अश्वत्थ दामोदरन जो वैल्यूएशन के बड़े एक्सपर्ट होते हैं, उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि इसमें ऐसा कोई चीज़ नहीं है कि इसे इतना वैल्यू मिलना चाहिए, तो मार्केट में करेक्शन डेफिनेटली लाजमी है। ओला इलेक्ट्रिक की अनाउंसमेंट के बाद भी कि उन्होंने लॉसेस को कम की, मार्केट ने उससे एक फिस्ट ऑफ सॉल्ट से ली है। वो खुद मार्केट पे प्रेशर जारी है। इस ऊपर वो जारी मार्केट में सुबह सेवेंटी वन रुपीज़ में ट्रेड हो रही थी, लगभग दस परसेंट की काट है। और जो पीक प्राइस है वन फिफ्टी सेवन, जिन्होंने उन पीक लेवल्स पे खरीदा उनका बड़ा नुकसान है।
दिवीस लैब का रिजल्ट आया, बहुत बेहतरीन रिजल्ट है, 46% प्रॉफिट गेन है। इसके बारे में मैंने अपने तमिल चैनल में 2-3 साल पहले बताया था। ये तो हीरा का सुई बन गई, ये अभी तो कंफर्म हीरा का सुई है, आप इसको कंसिडर मत कीजिए क्योंकि इस वैल्यूएशन में पीबी रेशियो बहुत ज़्यादा है और उनकी सारी अच्छे न्यूज़ जो हैं ये ऑलरेडी डिस्काउंटेड हैं और कोई डिस्काउंट के लिए नहीं है। अगर मेरा जैसे आपके पास ये स्टॉक है तो आप इसको रखिए क्योंकि ये अच्छा परफॉर्मेंस देगी। एलआईसी का न्यूज़ ये है कि एलआईसी में 4% की मार्केट डिक्लाइन है, प्रॉफिट्स डिक्लाइन है, मार्केट में गेन्स नहीं है और सेबी का डिक्टेट जो हम कहते हैं, उन्होंने आदेश दे दी है कि जो commissions first time buyers of policy है उनको कम करें और 10% मैक्सिमम कमीशन दें। तो एजेंट्स बहुत नाखुश हैं और कोई बेचने वाले नहीं हैं। तो आने वाले सालों में अगर सेबी और आईआरडीए का आदेश फॉलो हो जाता है तो कमीशंस कम हो गया तो ये सेल्स भी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगी ये लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में। इसीलिए शायद एलआईसी कह रही है कि वो एक स्टैंड अलोन हेल्थ इंश्योर को उन्होंने वो अक्वायर करना चाहती है। क्या वो एक्विजिशन सक्सेसफुल होगी कि नहीं, टाइम ही बता सकता है। अगर आपके पास ये स्टॉक है आप इसे एग्जिट कंसिडर करिए क्योंकि जो मार्केट है इसके फेवर में नहीं है और मार्केट इसको प्रेशर में डाल के नीचे पुश कर दी है। Global giants Hindustan Unilever, Nestle और पेप्सी ने ये कहा है कि उनकी टोटल प्रोडक्ट सेल्स भी कम हुई है, जो पिछली साल की क्वांटिटी है उससे कम क्वांटिटी इस बार उन्होंने बेची है। लेकिन जो रिपोर्ट आया जिसको मैं डाल रहा हूँ वहाँ ये भी कहा गया है कि जो गुड हेल्थी फूड है उनका सेल्स और कम हुई है, जो कम नहीं हुई है वो अनहेल्थी फूड्स और स्नैक्स की है। ये हमारे लिए एक बड़ा वार्निंग है जो इन सबको कंज्यूम करते हैं। आज ब्रिटानिया की रिजल्ट्स आने वाले हैं तो हम देखेंगे कि क्या अर्निंग्स कितना है। नीलेश शाह कोटक सिक्योरिटीज बोल रहे हैं कि इस साल की अर्निंग्स तो संभव मैच कर लेंगे, लेकिन अगले साल 18% इंक्रीज होकर 1260 का टारगेट कभी कदाचित मीट नहीं होगा करंट लेवल में। भारत की जो मुद्रास्फीति है इन्फ्लेशन, उसकी नंबर्स आई हैं 5.81% पे। ओवरऑल मुद्रास्फीति में कोई काबू नहीं है, इसमें फूड इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है। भारत की स्टैटिस्टिक्स मिनिस्ट्री कोर इन्फ्लेशन के डेटा नहीं देती है, लेकिन ये 3.5% से को थोड़ा ऊपर होना चाहिए। फूड इन्फ्लेशन इसीलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो मिडिल क्लास और गरीब लोग हैं उनकी 50% घर की बजट सिर्फ फूड ही है, तो इसके इग्नोर करके आप कैलकुलेशन करने वाले नहीं हो। तो इसमें से रेट कट का चांसेस बहुत डिम होती है, लेकिन प्रेशर के कारण शायद शक्तिकांत दास point two five percent interest rate कर सकते हैं। उसके बाद नहीं कर पाएंगे क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है। सो सस्टेन रेट कट भारत में नहीं आने वाली है। आज के लिए इतना ही। आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने की आग्रह करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।